तो हलो दोस्तों हमारे चैनल आजय वीनु ब्लॉग में आपका स्वागत है हमारे तरब से वीनु तरब से प्यार हो रहा गूड मॉर्निंग दोस्तों आपको पिछले ब्लॉग में कई बार बोल चुको अपने नया घर का रिवियो दोंगा लेकिन कभी नहीं दे पाया देई तो गाई जब चलते हैं सामने से आपको दिखाते हैं ये है अपना गैलरी ये मेन गैलरी है यहां से लेके यहां तक देख पा रहा है और एक सामने जो है फ्रेंड बिंडो लगी है एक रोशन दान यहां पर लगी है एक यहां पर लगी है और एक दरवाजा यहां पर लगी है अब गैलरी के अंदर entry मारते हैं यह गैलरी और यहाँ पर शाम ने देख पा रहे हैं मिट्टी का जो है बना हुआ है सीड़ी यह यहाँ पर हम लोग को अच्छे से प्लैस्टर करना पड़ेगा अभी फिलाल यह है अपनी गैलरी अब गैलरी से diet entry जब मारेंगे गैलरी के अं हर इससे घर को मों दिखाने को सिस करना यह गार कु yol कोछ इस तरहे स्याटी नहीं लगे लेकिन है इसमें अपको चड़के दिखाते हैं फिलाल सहलू अ तो देख पा रहे हैं यही सीड़ी है जिससे में भी चड़े हैं और यह काफी लंबी सीड़ी है यहां से लेके यहां तक है तो यह देख पा रहे हैं यह च्छेत हैं हमारा आगन को दिखाते हैं आपको सबसे पहले आप देख पा रहे हैं यह दिखेगा आपको च्छेत के दिखाते हैं आपको यह फाइनली जो है यह अपना आगन है शामने आम का पेड़ है देख पा रहे हैं और यहां पर मुम्मी अभी धान उड़ा रहे थी और यह आपको दिखाते हैं अच्छी तरी के जे वाव दोस्तों यहां से गाओं के जो घर है वो कैसे दिखते मैं आपको दिखाता हूँ कुछ इस तरह दिखते हैं देख पा रहे हैं तो दोस्तों यह है अपना घर और अभी हम चड़े है चट के उपर फिलाल यहां का जो विव है कुछ इस तरह दिखता है और अभी काफी ज्यादा धूप हो चुके करीबन नोदस बच चुके हैं लेकिन हमारे घर का जो बैक साइड का सीन है बहुत ही प्यारा दिखता है य आशा लग रहा है छोटा सा घर है लिकिन जब अंदर गोशेंगे आप तो काभी बड़ा मिलेगा और कुछिस तरह दिखता है उदर हमारे जो है बैल बंदे हुए है तो गाइस आपको चट से पूरा विव दिखा जुके हैं अब उदरते हैं अब नीचे के लिखाते हैं य लग गया रहे हैं तो अब चलते हैं कमरे के अंदर जैसे ही अंदर जाएंगे तो मिलेगा एक कुछ इस तरह का द्वार द्वार कुछ इस तरह है और गैलरी के ऊपर जो सेलिंग है छत हमारी तो कुछ इस तरह बहुत आलड़ी पहले पढ़ जुके है इसमें जो चपाई करने के जुरूत नहीं है तो अब फिलाल इसके अंदर चलते हैं जैसे अंदर चलेंगे दो चार पाई बिलेगे हमारी गा कुछ इस तरह सामने देख पा रहे हैं पूरा हम लोगों यहां पर मक्का रखा हुआ है कॉर्ण जो भी आज सुबह हम लोगों ने भूंजा था चारों साइड रेक है देख पा रहा है और छत कुछ इस तरह है काभी मिट्टी लेगे हुए क्योंकि हम लोग के पास प्लेट इनमें धान उन रखा है जो अभी रहा है और दो कैरेट अपने पास एक दरवाजा इस्टरा बचा हुआ है फिलाल अभी लोग का और यह कमरा जो है भी दरवाजा इसमें नहीं लगा है तो कुछ इस तरह यह दिखता है दोस्तों अब इस गलरीश डायेट हम बाहर आ चुक तो यह हमारा दरवाजा पहले बाला है इसको बहुत मिस करते हैं क्योंकि बहुत चोटा था दोस्तों आपको बता दें कि जो यह है यह बहुत लगता था उपर सर पर एक खाट है यहां पर देख पार है रैक बना हुआ है चारो शर्ड यह इसके ऊपर लकड़ी रखे हुई है इन लकड़ी के माध्यम से यहां पर देख पार है जो छत है यह लगा हुआ था यह छत को ढाला गया है लिकिन इनको भी अच्छी तरह कि हमको तोड़ना पड़ेगा फिलाल तो तोड़ेंगे और यहां पर शामने देख पार है एक सेलिंग है छत बनी है जो गलरी साइट मे लिप आते है यह रीपा यह फ्रंट का गेट रोट साइट से जबाएं इन तीये जो हमारा गेट है जो देख पार हम और इसको जैसे यह फिल गया या लिए है तोडोस्तो कुछित और गोर का डिजायल है इस वार बना हुआ है इंदरा वास स्योजना के सामने देख पा रहे हैं कुछ एक दर्वाज यहां फिलगा हुआ है बिंडो लगी है और यह लगे इसके अंदर तो आप ने देख लिए पुरा अब चलते हैं फटा फट बाइर केमरा से इधर चलते हैं और करी ठोकर नलग जाई से पीशे देख रहे हैं और यह पहुंचाया है फिन के खाना खा रहे हैं मिलेगा हम हमें भी खाना तो हमारे लिए जुख वाना है तो देख पानल है गाईज पिरो, ऑल घंटार सकतने हाजाी है जैलम कोutet। जडिकाे साथ हुआने साथ कर दो झाल के चृड़ है वाहम प कर दो कर दो कर दो कर दो दोכा है पर अजर कर दोढ कर दenti